क्या आपको पता है हेमोगलोविन कम होने से विटेमिन B12 की डिफिशेंसी से आपको हैफॉल हो सकता है आपको अगर थाइरोइड भी है उससे भी आपको हैफॉल हो सकता है आपको जो भी इंटरनल प्रॉब्लम है वो आप डॉक्टर को कंसल करके सप्लिमेंट के मदद से आप पनीर, चिकेन, एग, आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन हो, प्रोटीन फूड आपको लेना ही पड़ेगा, उसके बाद मैंने कुछ अपना शैंपू, अपना कंडिशनर वगेरा चेंज किया था, अगर आपको बहुत जादा शैंपू करने के वक्त हैर फॉल है पर इसका एक drawback है, यह बहुत जादा drying है hair के लिए, इसलिए मैं यह शैंपू को dilute करके सिर्फ अपना scalp पे apply करती हूँ, और बाकी hair length में I use a normal shampoo with a condition, अगर आपको बहुत जादा sticky dandruff है, itching होता है बालो में, उसके लिए I used Scalpy Pro Shampoo, दो तीन wash से ही आपको पता चल जाएगा क आपका scalp बिल्कुल clear हो चुका है, पर इसको आपको at least one day a week continue करना ही परेगा, now I would like to come to my favorite product, जिसका short भी मैंने बनाया था, आप उसका मैं long video बनाने जा रही हूँ, that is mountain ebony, न जाने biotech का यह mountain ebony hair serum, मैंने कितने bottles खतम कर चुके हैं, I love the smell of this one, this is such a lightweight product, बिल्कुल आपके scalp प अपने आप ही यह absorb हो जाएगा, next day आपको shampoo करने का भी कोई जरूरत नहीं है, इसमें है mountain ebony, इसमें है amla, muleti, यह सब कुछ hair fall stop करने में मदद करता है, इसका mouth, इसका opening bottle का बहुत जादा बरा है, अगर आप direct scalp पे लगाने जाएँगे तो बहुत जादा product वेस्ट होगा, I prefer to pour this in a bowl, और उस dropper लेके, I use it directly in my roots, यह बहुत effective product है, इसके use करने के बाद, I have small hair growth, I hope this is showing in the camera, this was all for today, यह था मेरा hair fall routine, I hope this will help you, thank you and please subscribe.